नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों अगर आप wondershare filmora को यूज करते हैं वीडियो एडिटिंग के लिए और बैकअप माय प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन को आपने अभी तक चेक नहीं करा है, ऑन है या फिर ऑफ है, और किसी कारण से आपका जो wondershare filmora है वीडियो एडिटिंग करते वक्त क्रैश हो जाता है या फिर डायरेक्टली ऑफ हो जाता है आपका सिस्टम, तो दोस्तों आपको कौन कौन से प्रॉब्लम फेस करना पड़ जाएगा, चलिए आज की इस वीडियो पे हम जानते हैं। दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के बाद अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको wondershare filmora को ओपन कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पे wondershare filmora को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। wondershare filmora को क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आपको न्यू प्रोजेक्ट पे जैसे क्लिक करोगे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है wondershare filmora. यहाँ पे दोस्तों आप चाहे तो एक न्यू प्रोजेक्ट को इंपोर्ट कर सकते हो इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके, या फिर ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ किसी भी फाइल को। उसके बाद आप देख सकते हो कुछ इस तरीके के टाइमलाइन पे आप ड्रैग कर सकते हो और इस फाइल को आप आसानी से एडिट कर सकते हो। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप फाइल पे जाओ, प्रीफरेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फोल्डर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आप देख सकते हो बैकअप का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन पे देखने को मिल रहा होगा, ये जो ऑप्शन है अभी हमारा ऑफ है। दोस्तों आप चाहे तो इसे ऑन करके आप किसी भी टाइम वैल्यू को सेट कर सकते हो, लेकिन दोस्तों ये ऑप्शन को अभी हम ऑफ रखते हैं, फिर अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। दोस्तों अगर आपने wondershare filmora पे बैकअप ऑप्शन को ऑफ रखा है और आप वीडियो एडिट कर रहे हो किसी भी टाइम पीरियड तक, तो दोस्तों अगर आपका जो सॉफ्टवेयर है वो किसी कारण से क्रैश हो जाता है और आपने फाइल को सेव नहीं करा होता है, या फिर किसी कारण से आपका जो सिस्टम है वो ऑफ हो जाता है और आप अपने फाइल को सेव नहीं कर पाते हो, तो क्या आपको बैकअप ऑप्शन में उस फाइल को देखने को मिलेगा या फिर नहीं, हम इसी वीडियो पे चेक करेंगे। तो हमारा जो फाइल है यहाँ पे एडिट हमने कर लिया है कुछ इस तरीके से। तो जैसा कि दोस्तों हमने इस वीडियो को थोड़ा बहुत एडिट कर लिया और आपको टॉप में अनटाइटल नेम देखने को मिल रहा है, यानी कि दोस्तों हमने इस फाइल को सेव नहीं करा है, ठीक है, आपको अनटाइटल ही देखने को मिल रहा है। तो चलिए हम अपना सिस्टम को डायरेक्टली ऑफ कर देते हैं, तभी ये सॉफ्टवेयर क्रैश कर जाएगा दोस्तों। तो चलिए हम ओबीएस स्टूडियो को क्लोज कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों हम डायरेक्टली अपने सिस्टम को ऑफ कर देंगे ताकि हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो क्रैश कर जाए। दोस्तों सॉफ्टवेयर क्रैश करने के लिए हमें पावर बटन को डायरेक्टली प्रेस कर देना है 10 सेकंड तक, ताकि हमारा जो सिस्टम है वो टर्न ऑफ हो जाए। तो जैसा कि देख सकते हैं हमारा सिस्टम डायरेक्टली टर्न ऑफ हो चुका है। लैपटॉप दोस्तों बंद हो जाने के बाद आपको लैपटॉप को ऑन करना है, तो पावर बटन को प्रेस कर देना है ताकि आपका लैपटॉप ऑन हो सके। तो हमने पावर बटन को प्रेस कर दिया, हमारा जो लैपटॉप है आपको इंटरफेस देखने को मिल रहा है फर्स्ट स्क्रीन। यहाँ पे आपको पासवर्ड फिल कर देना, आपको यहाँ पे फर्स्ट इंटरफेस देखने को मिल जाएगा डेस्कटॉप का।
उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे फिर से wondershare Filmora को ओपन कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पे wondershare Filmora को ओपन कर लेते हैं। जैसे दोस्तों आप wondershare Filmora पे डबल क्लिक करोगे आपको wondershare Filmora ओपन होता हुआ दिखेगा। और दोस्तों हमारा जो सिस्टम है वो क्रैश होने के बाद हमने wondershare Filmora को ओपन किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डायरेक्टली ओपन हो रहा है और यहाँ पे आपको किसी भी तरीके का बैकअप फाइल देखने को नहीं मिल रहा है। आपको डायरेक्ट न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे ही क्लिक करना पड़ेगा न्यू प्रोजेक्ट को क्रिएट करने के लिए, या और साथ ही दोस्तों आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करके किसी भी प्रोजेक्ट को आप फिर से एडिट करना पड़ेगा। आप अगर फाइल में जाके ओपन प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे जाके आप बैकअप वाले ऑप्शन पे देखते हो तो यहाँ पे भी आपको बैकअप फाइल्स देखने को नहीं मिल रहा है। तो कहने का मतलब है दोस्तों यहाँ पे अगर बैकअप ऑप्शन को आप ऑन नहीं रखते हो तो यहाँ पे आपको किसी भी तरीके का बैकअप फाइल्स देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप wondershare Filmora के फोल्डर पे भी जाके देखोगे बैकअप वाले फाइल में तो आपको यहाँ भी बैकअप वाला फाइल देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए दोस्तों हम फिर से wondershare Filmora के सॉफ्टवेयर पे आ जाते हैं। यहाँ पे आपको फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना, फिर आपको प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना, फिर यहाँ पे आपको फोल्डर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। Backup Setting पे जाके आपको बैकअप वाला जो ऑप्शन है उसे आपको ऑन करके यहाँ पे आप किसी भी टाइम वैल्यू को सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे वन मिनट ही सेट करने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पे प्रूफ के साथ शो करना है कि ये किस तरीके से वर्क करता है। अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको प्रोजेक्ट को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना। उसके बाद आप प्रोजेक्ट को टाइमलाइन पे ड्रैग करके एडिट कर सकते हो। यहाँ पे आपको अनटाइटल मेंशन किया हुआ है, यानी कि दोस्तों हमने अभी तक अपना जो प्रोजेक्ट है उसे सेव नहीं किया, इसीलिए आपको अनटाइटल्ड शो कर रहा है। दोस्तों अनटाइटल के बगैर में जैसे जैसे आप एडिट करते रहोगे प्रोजेक्ट को, उसके जगह पे देख सकते हो आपको यहाँ पे चेक बॉक्स यानी कि चेक मार्क देखने को मिल रहा है, यानी कि आपका जो प्रोजेक्ट है आप बैकअप ऑप्शन पे ये ऑटोमेटिक सेव हो रहा है। दोस्तों जैसे जैसे आप वीडियो को एडिट करते रहोगे, आपने जो टाइम वैल्यू को सेट करा है, हर एक मिनट पे आपका जो प्रोजेक्ट है वो बैकअप ऑप्शन पे सेव होता रहेगा। अगर, अगर आप अपने प्रोजेक्ट को सेव नहीं भी करोगे तो बैकअप ऑप्शन में ये ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा दोस्तों। और किसी कारण से आपका जो पीसी या फिर सॉफ्टवेयर क्रैश करता है तो आपको प्रोजेक्ट आसानी से आपके सामने देखने को मिल जाएगा बैकअप ऑप्शन के माध्यम से। दोस्तों जैसा कि हमने इस बार बैकअप ऑप्शन को ऑन कर दिया था और हमारा जो लैपटॉप है वो डायरेक्टली हमने क्रैश कर दिया पावर बटन को प्रेस करके। उसके बाद चलिए हम इसे फिर से ऑन करते हैं। तो टर्न ऑन करने के लिए फिर से आपको पावर बटन को ऑन कर देना है। तो आपके सामने हमने ऑन करा, आपको स्क्रीन पे देखने को मिल रहा है हमारा जो लैपटॉप है वो ऑन हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको फिर से wondershare Filmora को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद दोस्तों तुरंत आप देख सकते हैं आपको स्क्रीन पे बैकअप फाउंड का एक पॉपअप देखने को मिल रहा है। यानी कि दोस्तों अगर आप बैकअप ऑप्शन को ऑन रखते हो और फाइल को आप सेव नहीं भी करते हो और आपका जो सिस्टम है वो क्रैश करता है तो आपको बैकअप आसानी से मिल जाता है आपके फाइल को और आसानी से आप उसे ओपन कर सकते हो। जैसे आप ओपन पे क्लिक करते हो आपको बैकअप का फाइल देखने को मिल जाता है। और साथ ही दोस्तों आपने जितना भी मेहनत किया हुआ रहता है अपने प्रोजेक्ट पे, आपका जो मेहनत है वो व्यर्थ नहीं जाता। दोस्तों अगर बाय दी चांस आपका जो सॉफ्टवेयर है वो क्रैश कर जाने के बाद जब आप ओपन करते हो और आपको बैकअप फाउंड वाला पॉपअप नहीं देखने को मिलता है, तो आप किस तरीके से अपने बैकअप फाइल को ओपन कर सकते हो, चलिए वो भी जान लेते हैं। तो दोस्तों आपको सॉफ्टवेयर को ओपन करने के बाद आप ओपन प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। यहाँ पे आपको बैकअप का फोल्डर देखने को मिलेगा, Wondershare के फाइल पे आपको बैकअप का फोल्डर देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो आपका प्रोजेक्ट देखने को मिल रहा है, यहाँ से आप डायरेक्टली ओपन कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप डायरेक्टली माय कंप्यूटर को ओपन करके उसके बाद डॉक्यूमेंट वाले फोल्डर पे क्लिक करके यहाँ पे Wondershare का फोल्डर देखने को मिलेगा। ओपन करके यहाँ पे आपको बैकअप का फोल्डर देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको बैकअप का फाइल देखने को मिलेगा। डबल क्लिक करके आप डायरेक्टली ओपन कर सकते हो अपने बैकअप फाइल को। जैसे दोस्तों आप ओपन करते हो बैकअप प्रोजेक्ट को, आपको यहाँ पे Wondershare Filmora फिर से ओपन होता हुआ दिखेगा और आपको आपका जो बैकअप फाइल है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। कहने का मतलब है दोस्तों आपको यहाँ पे बैकअप प्रोजेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा, जैसा और जहां तक अपने प्रोजेक्ट को एडिट कर रखा हुआ था, जैसा कि आपको स्क्रीन पे देखने को मिल रहा है दोस्तों। वैसे दोस्तों हर वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर पे आपको बैकअप का जो सेटिंग है वो इनेबल रहता है इनबिल्ट, लेकिन दोस्तों अगर किसी कारण से आपसे डिसेबल हो चुका है बैकअप का सेटिंग तो आप जरूर से उसे इनेबल करते और टाइम पीरियड को आप सेलेक्ट कर ले। आप फाइव मिनट सेलेक्ट कर सकते हो टाइम पीरियड, मैं यहाँ पे फाइव मिनट सेलेक्ट करके अप्लाई कर देता हूँ। ये बहुत ही जरूरी है दोस्तों, अगर किसी कारण से आपसे फाइल अनसेव्ड रह जाता है और बैकअप का ऑप्शन अगर इनेबल है तो आप आसानी से प्रोजेक्ट को रिट्राइव कर सकते हो जब आपका सिस्टम या फिर सॉफ्टवेयर क्रैश कर जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को ऑल पे रखें ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।